हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग काफी अच्छे हैं और आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जो कि होने वाला है important pre shipment import documents. तो ऐसे कौन कौन से इंपोर्ट डॉक्यूमेंट्स हैं जिनको प्री शिप उनकी जरूरत पड़ती है जब आप किसी सामान को किसी एक कंट्री से दूसरे कंट्री में भेज रहे होते हो, तो उसके पहले जो भी इंपोर्टर कंट्री होती है उनको वो सारे डॉक्यूमेंट जो है हमें सेंड करने होते हैं या फिर हमें हमसे चेक करवाने होते हैं, ताकि हम उनको प्रॉपर वे में जो है सारी चीजों को जो है सेंड कर पाए। तो state important pre shipment import documents बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से आपसे पूछा जा सकता है और ये क्वेश्चन जो है पहले आया भी हुआ है, तो इस वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको पूरी जानकारी मिल पाए। तो लेक्चर स्टार्ट करते हैं, बट उसके पहले मैं कुछ चीजें आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले मिलती रहे। उसके अलावा मैं कहना चाहूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल के ज्वाइन वाले बटन को क्लिक करके आप हमारे चैनल का ज्वाइन का मेंबरशिप का प्लान ले सकते हैं, जहां पे आपको एक्सक्लूसिव मेंबर बनाया जाएगा आप हमारे बीकॉम या फिर MCOM के कोर्सेज का, जहां पे आपको ढेर सारी बेनिफिट्स मिलेंगी। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूं कि ये ज्वाइन वाले बटन है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, IGNOU MCOM पे जाना है। यहाँ पे देखो ये सारी बेनिफिट्स आपको मिलने वाली हैं। आपको असाइनमेंट जो है फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा, आपको नोट्स जो है वो बहुत ही सस्ते दामों पे मिलेंगे, साथ ही साथ आपको व्हाट्सएप सपोर्ट मिलेगा जिसमें आपको हर एक चीज के रिगार्डिंग जो है आपको सपोर्ट प्रोवाइड कराई जाएगी, चाहे एडमिशन हो चाहे फॉर्म फिलअप हो, हर एक चीज की जानकारी, आपका जो सेकंड ईयर का एडमिशन कब होगा, कैसे आप अपना असाइनमेंट का मार्क्स चेक करोगे, किस तरीके से आप हर एक तरह के क्वेश्चन का जो है डाउट सॉल्व यहाँ पे आपको कराया जाएगा। सबसे बड़ी बात यहाँ पे ये है कि आपको नोट्स जो है, अगर आपको नोट्स चाहिए तो एक सबसे पहली बात तो ये कि हमारे Website पे सारे के सारे नोट्स फ्री में अवेलेबल हैं, ठीक है। बट अगर आपको स्पेसिफिक नोट्स चाहिए जहाँ जो हम सजेशंस तैयार करते हैं ईयर वाइज, जो कि बहुत ही टू the point होती हैं, जिनको देख करके आप एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स ला पाओगे, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे नोट्स को, बहुत सारे टॉपिक्स को आपको कवर नहीं करना पड़ेगा। कुछ कुछ स्पेसिफिक टॉपिक्स होंगी जो कि एग्जाम में आ सकती हैं उस पर्टिकुलर ईयर में, सिर्फ उनको कवर किया जाता है उस नोट्स में। तो आप चाहो तो उस नोट्स को भी बहुत ही सस्ते दामों पे हमसे ले सकते हो। ऑलरेडी हमारे पास 2 मेंबर्स हैं, जुड़ चुके हैं। हालांकि पहले और भी मेंबर थे, बट Membership Plan को मैंने थोड़ा सा रीशफल करा है, प्राइस में भी मैंने थोड़े से चेंजेस करे हैं, जिसके कारण से जो पुराने मेंबर्स थे वो तो फिलहाल चले गए हैं, बट फिलहाल हमारे पास 2 मेंबर्स हैं IGNOU MCOM में। फिलहाल की मैं बात कर रहा हूँ, जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ मैं तब की बात कर रहा हूँ। मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ अभी 21 फरवरी की बात कर रहा हूँ, 21 फरवरी 2022 की बात कर रहा हूँ। इस टाइम पे हमारे पास 2 मेंबर हैं, धीरे धीरे और भी बढ़ेंगे इंशाल्लाह। और आप अगर अच्छे तरीके से तैयारी करते रहेंगे तो आपको बहुत सारी बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। मैं चाहूंगा कि आप हमारे ज्वाइन जो प्लान है इसको आप ज्वाइन कर लें ताकि आपको बहुत सारी बेनिफिट्स जो है मिल पाए। साथ ही साथ अगर आप मेंबरशिप नहीं भी लेते हैं तो यहाँ पे देखो प्लेलिस्ट में आपको आना है ताकि आपको सारी की सारी वीडियोस फ्री ऑफ कॉस्ट में आप देख पाओ, है ना। तो यहाँ पे क्या होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स आते हैं, वीडियोस को वॉच करते हैं, फिर बोलते हैं कि सर अगला वीडियो कहाँ है, मिल नहीं रहा है। तो मैं उन सबसे कहना चाहूंगा कि आपको हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में आना है जो कि IGNOU MCOM नाम से है। यहाँ पे आने के बाद आपको IBO 1 से लेकर के IBO 6 और सेकंड ईयर के MCO 1 से लेकर के MCO 7 तक की सारी की सारी प्लेलिस्ट मिल जाएंगी, जहाँ ढेर सारे वीडियोज हैं जिनको देख करके आप डेफिनेटली एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स ला पाओगे। ठीक है, तो चलिए ये तो बात होगी चैनल के बारे में। बात कर लेते हैं हमारे आज के टॉपिक के बारे में जो कि होने वाला है important pre shipment import documents, है ना। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती है वो होता है importer exporter code, IEC जिसे हम कहते हैं, है ना। तो ये एक तरह का नंबर होता है जो कि इंपोर्टर एक्सपोर्टर कोड कहलाता है, जो कि दोनों के पास होता है। और इस नंबर का एक बहुत ही महत्व है क्योंकि बगैर इसके आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे कि आपका एक्सपोर्टर कौन है, इंपोर्टर कौन है, है ना। So no person can import goods without obtaining an importer exporter code number unless he has been significantly exempted. Clear हो गया आपको कि कोई भी व्यक्ति किसी भी तरह के पर्सन को अलाउ नहीं किया जाएगा अगर उसके पास ये कोड नहीं है, IEC code नहीं है, तो वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट जो है वो नहीं कर सकता बगैर इस कोड के, है ना। लेकिन कुछ कुछ लोगों को छूट दी जाती है, छूट दी गई है, तो उनको जो एक तरीके से अलाउ किया जाता है कि चलो ठीक है आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हो, बट मैक्सिमम लोगों को, किसी भी व्यक्ति को ये अलाउ नहीं किया जाता है कि आप बिना IEC code के आप ट्रेड कर पाओ। The IEC number is obtained from the regional licensing authority. अब ये नंबर ये कहाँ से मिलेगा आपको? ये नंबर आपको मिलेगा रीजनल लाइसेंसिंग अथॉरिटी के बारे में। IEC के बारे में हम यूनिट 1 में जब कभी पढ़ेंगे तब बताऊंगा मैं। फिलहाल ये पहला डॉक्यूमेंट है जिसकी आवश्यकता पड़ती है जब भी आप प्री शिपमेंट इंपोर्ट डॉक्यूमेंट्स की बात करते हैं। दूसरा पॉइंट है बिल ऑफ एंट्री। डेफिनेटली ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब आप सामान को कहीं लेकर के जा रहे हो तो बिल ऑफ एंट्री का होना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि हम भी कहीं जाते हैं तो हमें वीजा लगता है, उसी तरीके से बिल ऑफ एंट्री भी इंपॉर्टेंट है जब भी आप इंपोर्ट करवा रहे हो, है ना। So it is important document on which the clearance of imported goods is affected, है ना। क्लियरली बोला यहाँ पे कि अगर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को, अपने गुड्स को अगर क्लियर करवाना है तो उस केस में आपको बिल ऑफ एंट्री का होना बहुत इंपॉर्टेंट है। So it is a document in which clearance of imported goods is affected, है ना। जो क्लियरेंस है इंपोर्टेड गुड्स का वो अफेक्ट होता है अगर ये डॉक्यूमेंट नहीं रहेगा तो। All goods discharge from a vessel from foreign और coastal parts are cleared on bill of entry in the prescribed form, है ना। तो बिल ऑफ एंट्री में जो भी प्रिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है कि ये प्रोडक्ट इतने मात्रा में है, ये प्रोडक्ट इतने मात्रा में है, वो उसको ध्यान में रखते हुए उसको चेक करने के बाद ही जो है आपकी जो भी गुड्स आ रही हैं, चाहे वो वेसल से आ रही हैं या फिर फॉरेन या फिर किसी कोस्टल पोर्ट से आ रही हैं, उसको एक तरीके से चेक करने के बाद, थॉरली चेक करने के बाद जो है आपको छूट दी जाती है, आपको अलाउ किया जाता है कि आप अपने सामान को लेकर के जा सकते हो। The bill of entry form has standardized by the Central Board of Excise and Customs. अब जो बिल ऑफ एंट्री है वो किस तरीके का होगा, किस तरीके से काम करेगा, उसके लिए स्टैंडर्ड प्रोसीजर है जो कि Central Board of Excise Customs ने तैयार करवाए हैं। अब यहाँ पे देखो बात बोली जा रही है 4 copies of bill of entry are submitted. चार तरह की जो है चार कॉपी जो है सबमिट की जाती है बिल ऑफ एंट्री की। Original and duplicate for customer department, है ना। जो ओरिजिनल और डुप्लीकेट होता है वो कस्टमर के लिए होता है, है ना, एक दोनों पार्टी के लिए हो गया। Triple is the owner's copy and the fourth one is the purpose of foreign exchange to be submitted to the bank, है ना।
तो ओरिजिनल और डुप्लीकेट जो हो गया वो कस्टमर के लिए हो गया, एक ओरिजिनल कॉपी एक डुप्लीकेट कॉपी। ट्रिपल जो तीसरा कॉपी है वो ओनर के लिए होता है जिसका सामान वो होता है। और चौथा कॉपी किस लिए दिया जाता है, ताकि वो लोग जो है अगर एक्सचेंज की बात हो रही है, सपोज इंडिया यूएस में ट्रेड हो रहा है, हम अगर रुपी पे करेंगे अमेरिकन को तो वो तो लेंगे नहीं, उनको डॉलर चाहिए भाई। तो जो एक्सचेंज करना पड़ेगा पैसे का, उस केस में एक्सचेंज करवाने में हेल्प करता है ये बिल ऑफ एंट्री। तो इसको जो है आपको बैंक में जमा करने के लिए ये फोर्थ कॉपी का जो है इस्तेमाल किया जाता है। There are three types of bill of entry as discussed below. तो तीन तरह की बिल ऑफ एंट्री होती है, एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहला जो बिल ऑफ एंट्री है वो है bill of entry for home consumption, जिसका कलर जो है व्हाइट कलर का होगा, जिसका जो बिल का कलर है वो व्हाइट कलर का होगा। वेयर एन इंपोर्टर, एक इंपोर्टर जो होता है wants to get his goods cleared in one lot, जहां पे वो चाहता है कि उसका जो गुड्स है वो एक लॉट में क्लियर कर दिया जाए, he has to present the bill of entry for home consumption. तो अगर आपको एक ही लॉट में अगर आपको उस चीज को क्लियर करवाना है, अपने बिल को क्लियर करवाना है, अपने गुड्स को क्लियर करवाना है, तो फिर आपको ये जो होम कंजम्पशन वाला जो बिल ऑफ एंट्री है जो कि व्हाइट कलर का होगा, इसको आपको सबमिट करना पड़ेगा ताकि आपको एक लॉट में ही आपका गुड्स जो है वो क्लियर हो जाए, है ना। Bill of entry for warehousing, तो वेयर हाउसिंग के केस में जो आपका बिल का जो कलर होगा वो येलो कलर का होगा। Where an importer goods wants to shift goods to a warehouse and thereafter gets his, ठीक है, तो अगर आपको अपने सामान को किसी वेयर हाउस में पहुंचवाना है, है ना, तो उस केस में आपको येलो कलर का जो है बिल ऑफ एंट्री देना होता है। बाकी के टॉपिक यहाँ है तो इधर चले आते हैं, ठीक ना। क्लियर्ड इन स्मॉल लॉट, जहां पे आपको जो सामान है वो धीरे धीरे आपको एक तरीके से लॉट में छोड़ा जाएगा। सबसे पहला कौन था, फॉर होम कंजम्पशन, जो कि व्हाइट कलर का होगा, जिसमें एक ही लॉट में आपको सारे गुड्स को क्लियर किया जा सकता है। दूसरा है आपका येलो कलर का, है ना, जो कि वेयर हाउस के लिए होगा, जहां पर आप अपने सामान को वेयर हाउस में पहुंचवाने के लिए आप येलो कलर का जो है बिल ऑफ एंट्री का इस्तेमाल करेंगे, जहां पे आपको स्मॉल लॉट्स में जो है छूट आपको जो है मिलेगा, है ना। Reason may be that he is unable to pay duty levied on all goods at one instance or maybe because of the storage problem, है ना। तो यहाँ पे जो लॉट्स की बात की जा रही है, देखो पहले वाले में एक ही लॉट में सब क्लियर कर दिया गया, दूसरे लॉट में बोल रहा है कि धीरे धीरे करेगा, तो क्यों करेगा, इसके पीछे रीजन हो सकता है ना। दूसरा एक रीजन ये हो सकता है कि उसके पास उतने पैसे नहीं है कि वो टैक्सेस पे कर सके। दूसरी बात ये हो गई कि हो सकता है उसके पास स्टोरेज का प्रॉब्लम हो, मतलब वो अपने सामान को कहाँ पे स्टोर करके रखेगा उसका प्रॉब्लम हो, तो वो क्या करेगा कि वो डॉक यार्ड पे ही, पोर्ट पे ही अपने सामान को स्टोर करके रखवा देगा, तो उसको येलो कलर का जो है लेना होता है, जिसमें वो वेयर हाउस का इस्तेमाल कर सकता है, है ना। तीसरा पॉइंट है ex bond bill of entry, जो कि ग्रीन कलर का होता है। When an exporter wants to remove goods from the warehouse, अब देखो जब आपने सामान को अपने वेयर हाउस में रखवा दिया, अब आपको वेयर हाउस से सामान को हटवाना है, तो आप खुद से गए गाड़ी से निकाल करके लेकर के आ गए, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। उस केस में भी आपको डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा, इंटीमेशन देना पड़ेगा, तो उस केस में आपको ग्रीन कलर का ex bond bill of entry देना पड़ता है, जो कि ग्रीन कलर का होता है। He has to present an ex bond bill of entry which is green in colour. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। तीन तरह के हैं, पहला है व्हाइट कलर का जिसमें आप होम कंजम्पशन के नाम पे एक लॉट में क्लियर करवा सकते हो। दूसरा है येलो कलर का जहां पे आपको थोड़े थोड़े लॉट्स में जो आपके गुड्स को क्लियर किया जाता है ताकि वो वेयर हाउस में उसको रखा जा सके, वेयर हाउस की इशू के कारण या फिर पैसे की इशू के कारण। तीसरा होता है ग्रीन कलर का जो कि ex bond bill of entry होता है, जो कि वेयर हाउस से सामान को निकलवाने के काम में आता है। I hope कि तीनों आपको समझ में आ गया होगा। Now bill of entry is not required in the following cases. अब किस किस केस में बिल ऑफ एंट्री की जरूरत नहीं पड़ती है वो भी मैं आपको बता दूं। तो सबसे पहला है पैसेंजर बैगेज। पैसेंजर का अगर बैगेज है तो उस केस में बिल ऑफ एंट्री की आवश्यकता नहीं पड़ती है। कोई पार्सल है, फेवर पार्सल की बात की जा रही है तो उस केस में भी उसकी आवश्यकता नहीं पड़ती है। Mail box and post parcel अगर होगा तो उस केस में भी बिल ऑफ एंट्री की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। Boxes, nails and cargo containing live animals और बर्ड्स, है ना, boxes, kennels of cargo containing live animals और बर्ड्स, इस केस में भी बिल ऑफ एंट्री की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अनसर्विसेबल स्टोर्स, है ना, ऐसे स्टोर्स जो कि अनसर्विसेबल है जैसे कि डनंगो वुड हो गया, एम्प्टी बॉटल्स हो गए, ड्रम्स हो गए, इस केस में भी आपको जो है बिल ऑफ एंट्री की आवश्यकता नहीं पड़ेगी क्योंकि ये एक तरीके से एम्प्टी है, कुछ नहीं है इसमें। Ships stores in small quantities for personal use, अपना शिप में जो है बहुत सारी चीजें छोटी क्वांटिटी में स्पेशली आपने रखी हुई है पर्सनल यूज के लिए, तो उसके लिए भी आपको बिल ऑफ एंट्री की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। Cargo by sailing vessels from customs port when landed at open bounds only, है ना, तो इस केस में भी आपको बिल ऑफ एंट्री की आवश्यकता नहीं पड़ती जब आप कार्गो बाय सेलिंग वेसल्स का इस्तेमाल करते हो। For import through the medium of post there is no bill of entry, है ना, तो जब भी आप बाय पोस्ट चीजों को कर रहे हो, मीडियम ऑफ पोस्ट के जरिए जब आप इंपोर्ट कर रहे हो तो वहां पे बिल ऑफ एंट्री की कोई आवश्यकता नहीं पड़ती है। Instead a way bill is prepared by foreign post officers for assessment of duty. तो यहाँ पे दूसरे तरीके से जो है टैक्स लिए जाता है, उसको कहते हैं ए वे बिल, है ना। Instead of a way bill, एक वे बिल तैयार किया जाता है जो कि फॉरेन पोस्ट ऑफिस जो है एक तरीके से असेसमेंट ऑफ ड्यूटी करने के बाद उसके ऊपर जो है टैक्सेस लगाती है। तो जब आप पोस्ट बाय पोस्ट चीजों को सेंड कर रहे हो तो भी बिल ऑफ एंट्री की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, जहां पे मैंने बिल ऑफ एंट्री के बारे में पूरी की पूरी बात आपको बताई है कि किस तरीके से आप चीजों को करते हो, किस तरीके से जो इंटरनेशनल बिजनेस में ये सारी चीजें होती हैं। और अगर आपको इसके बारे में अच्छा लगा है, ये वीडियो जान करके, वीडियो देख करके अच्छा लगा है, तो प्लीज लाइक, कमेंट और शेयर करो और इस टॉपिक को शेयर करो ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के साथ, क्योंकि ये डेफिनेटली काम आएगा एग्जामिनेशन में, आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है ना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखो, बाय बाय, thank you. साथ ही साथ मैं बताना चाहूंगा Membership Plan को आप ज्वाइन कर सकते हैं, ढेर सारी बेनिफिट्स है। मैं चाहूंगा, इंसिस्ट करूंगा कि आपसे कि आप Membership Plan को ज्वाइन करें, तो आप इसको ज्वाइन करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखें, बाय बाय, thank you.